हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माय जेनल मीन किचन आज हम बनाने वाले हैं साबूत मूंग डाल की नमकीन इससे बनाना बहुती सिंपल है और ये बहुती अच्छी बनती है तो इसके लिए हमने एक कब मूंग ली है इसे हमने तीन घंटे पहले पानी में भीगो दिया था और इसमें आदा चमच वेकिंग सोडा भी डाल दिया था और अभी ये काफी अच्छे से फूल चुकी है हमें क्या करना है कि इसका पूरा पानी नितार देना है और इसे अब एक सूखे कपड़े पर फैला देना है इन मूंग में से सारा पानी सूख चाए और इसका मॉश्चर खतम हो जाए तब तक हमें इसे कपड़े में फैला के सुखा लेना है सो इसे फैला कर पूरे 10 मिनिट हो गए है और इसका पानी अच्छे से सूख चुका है अब हम इसे एक बावल में निकाल लेते है और अब मूंग को फ्राय करने के लिए हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है तेल हमें एक तम जादा गरम चाहिए और जादा तेल भी नहीं चाहिए क्योंकि जब हम मूंग फ्राय करेंगे तब ये ऊपर आ जाएगा तो तेल अच्छे से गरम हो गया है इसे चेक कर लेते हैं एक दाना इसमें डाल कर देखते हैं और ये दाना काफी अच्छे से फ्राय हो गया है बस हमें इतना ही गरम तेल चाहिए अब हम थोड़े थोड़े मूंग करके इसमें फ्राय कर लेते हैं जैसे ही तेल में मूंग डालते हैं वो उड़ने लगते हैं इसलिए हमें ऐसे थोड़ा धकन कवर कर देना है जिससे की मूंग धकन से टकरा कर वापस तेल में ही चले जाए जैसे इसके थोड़े बबल्स कम हो गए इसका धक्कन हम हटा देंगे सो बस बबल्स कम हो गए है इसका धक्कन हटा देते है क्योंकि अब मूंग नहीं उड़ेंगे हमें तेल का जाग खतम होने तक और इन्हें अच्छा सक क्रिस्पी होने तक फ्राई कर ले रहें तो तेल का जाग पुरा खतम हो गया है और आप चाहे तो मूंग का एक डाना ऐसे चैट करके भी देख सकते हैं कि ये क्रिस्पी हुआ है या नहीं तो मूंग काफी अच्छे से फ्राइ हो गई है और क्रिस्पी भी हो गई है इन्हें तेल में से निकाल लेते हैं इन्हें एक पेपर के उपर निकालेंगे जिससे कि इसका एक्सेसिव ओईल पेपर एब्जॉब कर ले ऐसे ही हमें थोड़े थोड़े करके सारे मूंग फ्राई कर लेने हैं तो ये मूंग भी फ्राई हो गई है इन्हें भी देल में से निकाल लेते हैं ऐसे ही हमें सारी मूंग फ्राई कर लेनी हैं तो हमने सारे मूंग फ्राई कर लिए है और ये अच्छे एकदम क्रिस्पी फ्राई हुए है अब इन्हें एक बावल में निकाल लेते हैं और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले तो हम इसमें डाल रहे हैं एक चमत चाट मसाला थोड़ी सी लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है तो मूंग डाल की नमकीन बनकर तयार है इसे एक ब्लेट में निकाल लेते हैं इस मूंग डाल को एर टाइट कंटेनर में रख कर तो से तीन महीने तक खाया जा सकता है इसे बनाना भी सिंपल है और ये खाने में एकदम खस्ता और टेस्टी लगती है तो आप इसे घर पर जरूर ट्राइ करिएगा अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक केजिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और साइट में लगे हुए बैल आइकन को भी दबा दीजे ताकि जब भी मैं आया विडियो डालू तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले